स्वागत और अभिनंदन। इस वीडियो के माध्यम से मैं वो बात बताने जा रहा हूँ कि तूफ़ानी तेल के फ़ायदे क्या-क्या हैं और इस तूफ़ानी तेल का यूज़ किस तरह से करें। भाइयों, आप लोगों ने तूफ़ानी तेल की चर्चा पिछले कई वीडियोस में सुना है, देखा है, लेकिन इसके फ़ायदे असाधारण हैं। अरे जापानी तेल तो केवल लिंग पे लगाया जाता है, लेकिन तूफ़ानी तेल कहाँ-कहाँ लगाया जाता है, स्त्रियाँ भी लगा सकते हैं। और इसके क्या-क्या फ़ायदे हैं, इसका सेवन की विधि क्या है, वो मैं आज आपको संक्षेप में नहीं डिटेल में बताने जा रहा हूँ। आप मैंने नोट कर लिए हैं इसके फ़ायदे। शरीर में अगर 80 प्रकार के वात रोग होते हैं, उस वात व्याधि को ये ख़त्म करता है। शरीर की जिनकी त्वचा ढीली हो गई है, अर्थात जैसे, आ, त्वचा ढीली पड़ रही है, चेहरे की, गले की, जैसे देवानंद ने सर्जरी कराया था ना, गले का ढीला हो गया था जब वो 70 साल के हो गए थे, तो उन्होंने ये सब किया, तो त्वचा का ढीलापन खत्म होता है इसकी मसाज करने से। नेत्र दृष्टि, जिनकी आंखें कमज़ोर हो रही, नज़र कमज़ोर हो रही है, तो ये अपने बालों में भी इसकी मसाज कर सकते हैं। इससे उनके सिर में जो दर्द होता है, जो खालित्य और पालित्य की शिकायत है, वो ख़त्म हो जाएगी। <coughs> बहरापन है, अगर किसी के कानों में दर्द हो रहा है और बहरापन आ रहा है, तो आप इस तेल को 2 बूंद जो है डाल सकते हैं, हल्का सा गुनगुना करके 2-2 बूंद कानों में। ध्यान दीजिएगा। हाथ पैरों का कांपना, जिन बुढ़ापे के कारण या कमजोरी के कारण जिनके हाथ पैर कांपने लगते हैं, से ऐसे ऐसे करके कोई पकड़ते हैं, तो उसमें भी ये बेहतरीन काम करता है। मस्तक का कांपना, किसी का सिर हिलता है इस तरीके से जो है सिर हिलने लगता है, तो उनकी गर्दन की और सिर की मसाज करने से उसमें भी ये लाभ पहुंचाएगा। और जिनकी बुद्धि में दिक्कत है, बुद्धि भ्रम हो रहा है या दस्त की कमी हो रही है, उनके लिए तो ये वरदान है। धातु की वृद्धि, अर्थात जो 7 धातुएं शरीर के अंदर हैं, जो हम भोजन ग्रहण करते हैं उनसे 7 धातुओं का निर्माण होता है। धातु कहते हैं धारण करने वाली क्षमता के लिए, धारण करने वाली वस्तु स्थिति के लिए, या जो हमारा फंडामेंटल है, फिनोमिना है शरीर का। अंग कांति और अंगों की कांति बढ़ती, चमक बढ़ती है इस तेल के लगाने से, एक ग्लो आता है। प्रसव पीड़ा, जिस माताओं बहनों के बच्चे पैदा हो गए हैं और उनका शरीर ढीला हो गया, पेट ढीला हो गया, पेड़ू ढीला हो गया है और योनि ढीली हो गई है, तो इसकी और कमर में सब जगह वो मसाज करवा सकते हैं।
और गर्भपात, आगे इसके प्रयोग बताऊंगा कि इसके तेल को लेने से गर्भपात भी रुक जाता है। जिनको प्रदर की शिकायत है, माता बहनों को लिकोरिया, पुरुषों को प्रमेह की शिकायत है, चिपचिप आता है, और जिनकी मैथुन शक्ति कम हो गई है और मैथुन करने की, संभोग करने की इच्छा नहीं होती स्त्री पुरुषों को, तो उनके लिए रामबाण है। हाँ, सूजन आ गई है, जिनके आंतरिक सूजन है, जिनके अमाशय पर सूजन है, आंतों में सूजन है, और जिनके कीड़ा है, बच्चों के पेट में कीड़े हो जाते हैं, भूख प्यास नहीं लगता, भोजन हजम नहीं होता है, और जिनके लिए कैंसर की शिकायत है, वो भी इस तेल का इस्तेमाल कर सकते हैं। लेकिन कैसे, वो मैं अभी बताता हूँ। जिनका वजन घट रहा है उनका वजन बढ़ जाएगा, और जिनका बढ़ा हुआ है उनका घट जाएगा, माने ये बैलेंस करता है। किसी के जोड़ों में दर्द है, गठिया से जुड़ा है, जॉइंट्स पेन है, सूजन है, उसमें भी ये फ़ायदा करता है। कोलेस्ट्रॉल बढ़ना, अगर किसी के लिए कोलेस्ट्रॉल बढ़ रहा है तो उसमें भी ये फ़ायदा करेगा। नींद ना आना, चक्कर आना, कमजोरी आना, और लिंग का छोटापन और पतलापन, टेढ़ापन, ये सब दूर होते हैं जिन्होंने हस्त मैथुन कर करके ना ये उंगली के बराबर अपने लिंग को कर लिया है। ऐसे लोग इसकी धुआंधार मालिश करें। अब आते हैं दूसरी ओर कि कुछ हमारी बहनें हैं, बालिकाएं हैं, जो कभी-कभी मेरे पास सवाल आते हैं, व्हाट्सएप पे मैसेज आते हैं, और वो कहते हैं कि गुरुदेव हमारे जो ब्रेस्ट है, चेस्ट है, छाती बढ़ नहीं रही, उनका विकास नहीं हो रहा है, तो अब उसमें है क्या दिक्कत जो है, उस दिक्कत को भी ये दूर करता है। तो मैंने कहा क्या दिक्कत है, छोटे हैं। तो वो कहते हैं कि गुरुदेव आज के लड़का जो है अच्छी छाती वाली लड़कियों को पसंद करते हैं, तो मैं उनको फार्मूला, ये गजब का फार्मूला है। अब जो इस तेल को पीने का भी एक तरीका है, आप दो से पाँच बूंद ड्रॉप आप इस तेल को एक गिलास मिश्री पड़े हुए दूध के साथ में आप इसको पियेंगे। सुबह को नाश्ता के बाद में दूध में मिला के पी लेंगे, लेकिन इससे ज़्यादा नहीं होना चाहिए, कम होना चाहिए। बच्चों को दो बूंद देना है, बहुत छोटे बच्चे हैं तो एक बूंद देना है, और जो ज़्यादा सहन कर सकते हैं, ज़्यादा जल्दी, जो बहुत मोटे हैं, जो कोलेस्ट्रॉल बढ़ा हुआ है, ऐसे लोगों के लिए पाँच बूंद तक आप यूज़ कर सकते हैं। कैंसर की दिक्कत है वो पाँच से लेकर के उनको दस बूंद तक यूज़ कराते हैं, लेकिन डायरेक्शन में करना है आपको, इंस्ट्रक्शन ज़रूरी है। इसके अलावा इसमें पेनिस की और योनि की आप मसाज करिए। जिनके जोड़ों में दर्द है तो तेल की मालिश करिए, और मालिश करने के बाद में धूप में बैठिए। अब इधर मध्य प्रदेश में उज्जैन क्षेत्र में तो पिछले पंद्रह दिन से एक घंटे को भी मैंने सूर्य निकला हुआ नहीं देखा। इससे बड़ा नुकसान होता है, विटामिन डी की कमी होती है, हड्डियां कमज़ोर हो जाते हैं और इन्फेक्शन ज़्यादा फैलता है।
रोग प्रतिरोधक क्षमता कम हो जाती है। तो ऐसे में तेल की मसाज से आपके लिए विटामिन डी का भी योगदान होगा, कैल्शियम बढ़ेगा, आपके शरीर में बहुत कुछ बढ़ेगा। तो जिनके जो लिंग से कमज़ोर हैं, जो तूफ़ानी तेल का इस्तेमाल वो सुबह को नहाने के आधे घंटे बाद वो पाँच बूंद इस तेल को लेकर के अपने लिंग पे मसाज करेंगे, जड़ों में करेंगे, लेकिन लिंग की आगे की कैप पे, टोपी पे मत करना, नहीं तो जलन होगा। और ऐसे ही छोड़ देंगे। तीन से पाँच मिनट से ज़्यादा मसाज मत करना। अगर लिंग पचास परसेंट खड़ा हो जाए मालिश करते करते, फिर छोड़ देना है हाथ को, फिर नहीं करना, नहीं तो पानी निकल आएगा तुम्हारा। इसी तरह से माताएं बहनें अपनी योनि के, पेड़ों की सब जगह की मसाज करो। और जिनको ब्रेस्ट पे, जो अपनी छातियों को भी बढ़ाना चाहती हैं, तो वो लड़कियां अपने शादी नहीं हुई तो अपने हाथों से मसाज करें, और शादी हो गई तो अपने पति से मसाज कराएं और फिर देखें चमत्कार। मसाज दो टाइम की जाती है, एक तो रात्रि में सोने से एक घंटा पहले, और या फिर सुबह को नहाने के बाद, या नहाने से दो घंटे पहले। Thank you so much. इस जानकारी को आगे बढ़ाएं। जनहित में फार्मूला मैं दे चुका हूँ, यह दूसरा पार्ट है तूफानी तेल का, ताकि हमारा आयुर्वेद और योग का प्रचार प्रसार हो और लोगों को बेहतरीन लाभ हो, सस्ते में फ़ायदा हो, स्वास्थ्य बचे, धन बचे और हमारा समाज स्ट्रांग हो, और जिससे कि वो देश के हित में बहुत कुछ योगदान दे सके हमारे देश के युवा, माताएं, बहनें। और ये बड़े बूढ़े तो ज़रूर इस्तेमाल करें। ओम शांति।